Special Coverage News, अब सिर्फ खबर मनुष्य की सेक्स समस्याओं से लेकर के सम्बंदित होते हैं जिसमें लिखा होता है कि यदि आपको कोई सेक्स समस्या है तो हमारे सेक्स विशेशक्य या सेक्सोलोजिस्ट गुप्त रोग विशेशक्य इस परकार के एड हम अकसर देखते हैं आज हम आपके साथ Special Coverage News के खास मुलाकात प्रोग्राम में मुलाकात करा रहे हैं इंद्रापुरम के बड़े Super Specialist Docteur जो यूरोलोजिस्ट है अन्डरोलोजिस्ट है । लुक्टर संजेग अकसे फम्य में सेक्सी समस्यां के लेकर समाज में जो भांतियां हैं उनका क्या निदान होना चाहिए हाल के दिनों में एक बहुत चर्चित पिक्चर आई पैड मैं जिसमें अक्षे कुमर अभिनीत बहुत पसंद की गई और उसमें खुल करके चर्चा हुई इस्त्रियों के कि उनकी यह समस्या क्या है और उसका क्या निदान होना चाहिए इसी प्रकार से पुर्शों की भी बहुत निजी समस्याएं होती हैं जिसका समाज में खुल करके चर्चा नहीं होती है क्या उनकी चर्चा होनी चाहिए जैसे हस्त मैतून इत्यादी और जो रोग होते हैं जिने कोई गुप्त रोक कहा जाता है क्या इसको सेक्सोलोजिस ठीक करते हैं या कोई और कई बार इनकी चर्चा न होने से समाज में ब्रांतियां फैलती है और इसका फायदा उठाते हैं कई जोला चाप डॉक्टर क्या इन के लिए जोला चाप डॉक्टर जा नीम हकीम के पास जाना चाहिए या डॉक्टर के पास जाना था इन सब भी बातों की हम चर्चा करेंगे आज सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर सज्येगर से डॉक्र सब आपका प्रोग्राम में स्वागत है जैसे कि मैंने अभी जो बात रखी इस बारे में आज हम आपसे पुनित जी यह मैं आपका अबहर प्रगट करना चाहूंगा कि आपने हमें यह मुका दिया जनता तक पहुचने का और बताने का कि पताने का कि यह जो समस्या आप बता रहे हैं सैक संबंदी समस्या जिसको लोग जायतर एक परदे के पीछे रखते हैं है क्या और कैसे इसक परदेशक मूत्र किसे संबंदी सारी समस्या है एवं आदमियों में सैक संबंदी जितनी भी दिक्कत होती है उनको हम देखते हैं अंडिलोजी शब्द का मतलब ही होता है सैक संबंदी प्रिमारियों के देखना तर्म एक इंगलिश का तो जरूर एक शब्द कह सकते हो लेक इसमें जागरुकता होती है जो लेडी इसे इसे अभिन नहीं है वह भी बहुत शर्माता है खास तोर से एक अपनी कोई भी उसकी अंदरूमी बिमारी होगी यह सैक संबंदी कोई होगी वह खुल के नहीं बता पाता सबसे पहले वह जिक्र करता है अपने दोस्तों के जो लोग उसके साथ में उड़ते बैठते हैं यारी दोस्तों उनके साथ बताते हैं और सही ग्यान उसको नहीं मिल पाता इस कारण्ट से वह ही लेंट्स अप या वह वह पहुंसता है जैसे आपने का जोल अचाप लोगों के पास में वह इस कमजोरी का या इस आदमी की शर अगर कोई भी इस चीज को समझते हुए कि उसको कोई भी तकलीफ है प्रॉपर तरीके से वह एक डॉक्टर के पास आए जैसे हम अपनी बात करें के एंडुरोजिस्ट के पास आए और वह सही माइने में उसका हमें इलाज करें कि उसको तकलीफ क्या है उससे बात करके तो उसका मेडिसिन से भी बहुत सही उपचार है उसको कहीं नहीं बटकना पड़ता है और यह जो हम दवाई देते हैं यह बहुत महंगी दवाईया नहीं है जैदर लोगों के बीच में हैं कि अगर उसको सेक्समन दिक्कत हुई तो उसके इतना खड़चा हो जाएका और होता किसे चर्चा तो करते ही नहीं है वो गुप्त रोग ना होके गुप्त बाग कह करके उनका फाइदा उठाते है तो आपने जैसे का कि एंड्रोलोजिस्ट एक्च्वल शब्द है जो सेक्समन दिविश्व का तो इसका मतला हम बिल्कुल सही जगह है हम अपने दर्शकों से तो है कि कहना चाहेंगे की जैसे आप जौला चाप जक्तर जीक्टa या होडिंस का देखते हैं की सेक्सवालोजिस्टत तो एंड्रोलोजिस्ट वास्थ वास्त्यक्स्सेक्ष घारोजिस्टत है हम अपनी और से भी कहना चाहैंगे की शर्माई नहीं हम में बताएं यादि कोई भी सेक्समंदी समस्याज यहां पे मैंने देखा इसे जादा शंकाई है जिन का निवारान होना बहुत जरूरी है अगर आपकेमन में भी कुछ अका है तो हमारे से जरूर करें हमेरे कारेकरम में हम उनका निदान क्वालीफाइड डॉक्टर सज्जेग से चर्चा करेंगे और उन तक आपको बात पहुचाएंगे और आपको जवाब जरूर देंगे तो इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए हम पूछेंगे कि आपके पास जितने पेशन्स आते हैं या सबसे पहले सीधा सीधा बात करेंगे कि कोई भी जब सेक्षोलाजिस्स की बात होती है तो इस उसमें सब जो अकर्शन उसमें दिखाए जाता है कि शरमायी हमारा दिमाग है हमारे पूरे शरीश को कंट्रोल करता है तो कई बार ऐसा होता है कि हमें कोई तक्लीफ नहीं होती सिर्फ हमारा एक भ्रहम एक डर होता है जिसकी वजय से जो हमारे उपर एक तरह से हावी होता जाता है और हम इस समस्या से या कहिए कि जो सैक्स संबंदी दिक शुका है जिसकी वएते हैं सब चीज़ों से पर overly तो यह पता लगाने के बाद में हम उसको trigger करते हैं अगर कोई वागी में उसके इंदर है कि हम कहते हैं कि sugar Elsa करती है कि अखा करती हैं गुर्दे को असर करती है लेकिन यह बहुत कम लोगं जांते होंगे कि sugar तो यह सब चीजे पता लगाना कोई हर्मन डिसॉर्टर तो नहीं है अगर किसी हर्मोन में कोई कमी आ रही है तो वो चीज दी जाती है शुगर कंट्रोल करी जाती है उसके बाद में डिजाइड बेनिफिट मिलते हैं रिजर्ट बड़े अच्छे रहते हैं साथ में कुछ ऐसी दवाईय दी जाती है जो इस बड़ाती है और अच्छे देते हैं उनकी नपसंग्दा दूर हो सकती है यह जो आपने कहा कि करना है अगर कमी नहीं है तो आदमी अपने आप में इतना शक्षम होता है कि वह सब कुछ नौनमल वे में कर सकता है तो आपका कहने का ततपर है कि यह मनोविज्ञान ज्यादा है और पौरु शक्तिक हो लेकिन डॉक्ट सब यह पिल्स और जपानी तेल और यह व्यागरा क कि बहुत विग्यापन आते रहते हैं कि जपानी तेल लगाएं इटली का तेल लगाएं यह तेल और यह सब क्या चीज होती है जिसके बारे में कोई कॉस्मेटिक इन चीजों का इलाज होता है यह सब इस सिर्फ विग्यापन देकर के अज्ञानता का लाब उठाय जाता है देखिए ऐसा है मैं पूरी तरहें यह तो नहीं बोलूँगा कि इसका कोई लाब नहीं होता जैसे दवाईय आपने बता ही है लेकिन आपने नाम लिया व्यागरा दवाई का व्यागरा अगर हम बात करें तो यह दवाई जो है कंपनी है उसका जो उसका मॉलिकुल है रिज इनको जरूद बनी होती है और एक दिमाग में उनके जो ब्रहम पैता होता है कि वह परफॉर्म नहीं कर पाएंगे उनको दे दी जाती है तब ही इसकी जरूद होती है जब एक्च्वल में अगर कोई शरीर के अंदर कमी है अगर तो नॉर्मल ही है कि अगर हम अच्छी तरह और दंपत्य जीवन की खुशी का जो अधार है उसका वो अधार भी एक सुखी दंपत्य जीवन का सेक्स होता है तो जो लोग उसको अनंद नहीं ले पाते हैं तो आपने क्या पाया कि उनके अंदर क्या संकोष रह जाता है या क्या कमी रह जाती है जो उसका अनंद नहीं करते हैं लेकिन बहुत एह पुएंस पॉइंट होसको हम नहीं डिसकस कर पाते हैं और अगर करने हैं टो उस से क। अपने में जאु सी दोस्ति में करते हैं इसके लिए किसी साथा पिर दॉट्टर के पांच आ अगर आप किसी बुज़ुर्य से भी कभी बात करेंगे तो वो भी आपको दो अच्छी बाते बता सकता है हमारे पास आएंगे तो नेचुरली हम उस चीज को एक सांटिफिक वेव में उसको समझा सकते हैं जब भी कोई हमारे पास में इस तरह की समस्या लेकि कोई पेशन आता है तो सबसे बड़ी एक मुख व्लिश तरह की कोई बात को सकती है तो उसका भी ट्रेट्मेंट जरूरी है mesure हमें प्रोडें बात करना पड़ता है अपर से अपरोच रूच करना बटर कंए दर्वाई को साथ में हौने चीजरी ट्रीट्म्ट आसकती है बात करने के लिए इस विशे की यह सी ऐसा होता है कि यह कंभाइंड अप्रोच होती है यह जैसे आपने बताया दामपत्य जीवन दामपत्य जीवन किसी एक जनने से नहीं हो सकता है उसमें जैसे कहते हैं तो अगर मान लीजे उनकी फीमिल पार्टनर को भी कोई हैं उनको समझाएं तो दीरे-दरे करके अपनी बात को सामने रख सकते हैं और उनका solution निकल सकता है इसका मतलब आप पुरुष है यह महिला अगर आप दंपत्य जीवन का सेक्स की वज़े से पूरा अनंद नहीं ले पा रहे हैं तो संकोच ना करें हमें बताएं हमारे पास की चीजों को क्वालिफाइड अगें हम मैं रिपीट कर रहा हूं कि जो वास्तु एक सेक्सोलोजिस्ट हैं डॉलोजिस्ट हैं डॉक्टर क्वालिफाइड जो है डॉक्टर संजेगर उन तक पहुचाएंगे उनका ऑनलाइन निदान करेंगे आप इंसे निजी रूप से भ की कोई भी चीज बाद में बढ़ी हो सकती है तो मैं फिर थोड़ा सा अब यह बातों को आगे ले जाते हूं यह जानना चाहूंगा कि ऐसे कौन सी चीज हैं जिसके लिए लोग आपके पास आते हैं और उनका निदान होता है अगर मैं एजवाई डिसकस करूं तो यंग मैं हैं जिनके अंदर को ब्रह kicking और यहां कि उन्होंने गलृती करी जब भात करते हैं उनके अंदर गेल्ट की बावना डेवलप हो जाता है वह इसका एक तरीका होता है इसमें कोई ऐसी गलत चीज नहीं है तो यह कुछ बाते उनके साथ बैठके जब करी जाती है तो वो इस चीज को समझते हैं और फिर मेरकाल से आदी समझ से उनकी वैसी दूर हो जाती है अब यह सिर्फ पुर्शों के लिए उप्यूकत होता है यह शब्द या महिलाओं के लिए भी ही शब्द यूज होता है काल सेल्फ सेCZZ जिए सरह के लिए कुछ लागो होता है यह सिर्फ पुर्शो पर ही लागो होता है कि अगर कोई भी चिज कर रहा है तो अथि में कभी नहीं होता है एक्सेस ऑफ एर्फिधिंग इस बैद हमारी रिपीट करते हैं DOE आप ऐसी किसी चीज के अंदर लिप्त है तो उसको इतना जादा ना करें जादा टीवी देखना बुरा है जादा चाइपीना बुरा है जादा अ शराप पीना बुरा है कोई भी ऐसी चीज ज्यादा पहान ब मीठा खाना बुरा है ज्यादा चावल खाना बुरा है। मतलब इसी तरह कैसे यह प्रिक्रिया भी यह क्लिया अगर आप अती करते हैं तो बुरी है तो डुक्सण आप आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कि लोगों को कि वह किस इस प्रकार से सुखी रहें, खुश रहें और माग दर्शन के लिए तो हम भी कही रहें कि कभी ऐसी जुरत होगी तो आपके पास निजी रूप से आ सकते हैं लेकिन एक to the masses at large आप क्या मैसेज देना चाहेंगे दर्शकों को जितने भी लोग आप चाहते हैं कि समाज में उनको क्या दर्शकों को जरूरी यह इस समाज को सिक्षित करना शिक्ष्षा का मतलब यह निकि जो किताबों में लिखा है वो समझाना उनको यह बताना कि आपका अगर उसमें कोई भी समस्य आप फिल करते हैं मैसूस करते हैं या किसी चीज की जानकारी लेना चाहते हैं तो सबसे पहले यह देखिए कि हमें किस जगे जाना चाहिएं इस सीज की शिक्षा बहु जरूरी है अगर हमारे पेट में तार्द है तो हम जाना चाहते हैं कि तोड़ा सा टर्म सुनने में अजीब सी लगती है, लेकिन सही मायने में एंडरोजिस्ट ही होता है, जो साइन्टिफिक तरीके से आपकी समझ्या को सुन सकता है, समझ सकता है और उसके बाद में उसका निदान आपको समझा सकते हैं, आपकी बास सुनकर के एक जो दर्शकों क तो बड़ी जोर से जो मैसेज इस वड़ी लाउड अंड कि लियर जोर से देना भी चाहिए और समझना भी चाहिए, कि एक्शुली एंडरोलोजिस्ट इस दर्याल, सेक्से और शेक्षोलोजिस्ट और सेक्षोलोजिस्ट सीफ श्ब्द है, जो मेडिकल टर्म नहीं है, तो म गुगल में भी इनका नाम डालेंगे तो आपको जरूर मिलेंगे आपका एड्रस भी मिल जाएगा और हम आप तक पहुचाएंगे भी सभी डॉक सब आप ने जो आज मांक दर्शन किया उसके लिए हम आपके बहुत-बहुत अभारी हैं और इसको टॉक कॉम टाइटल भी यह धन्यवाद पनी जी धन्यवाद दर्शकों जैसा कि मैंने पहले का आपको कोई और चर्चा करनी हो कोई आपके प्रश्ण हो तो आप ऑन-लाइन हम से पूछिए हम डॉक्रसक तक पहुचाएंगे और आपके शंका का समधान जरूर करेंगे आपके मेरीड लाइव थैंक यू वरी मुच